College of Art Delhi विश्वविद्यालय के ऑफ कैंपस का one of the best college है जो कम्प्लीटली डेडिकेटेड है आर्ट की ही फील्ड को। College of Art की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो 1942 में हुई थी और इस पर्टिकुलर कॉलेज को इसलिए ही सिर्फ ध्यान में रख के बनाया गया था कि आने वाले समय में फाइन आर्ट्स में ही डिग्रियां प्रोवाइड की जाएंगी, चाहे वो बैचलर में हो या फिर मास्टर्स में हो। Bachelor of Fine आर्ट्स की डिग्री प्रोवाइड की जाती है, मास्टर्स ऑफ फाइन आर्ट्स की जो डिग्री है वो किस किस कोर्स में प्रोवाइड की जाती है, तो Applied आर्ट्स में, Art History में, Painting में, Print Making में, Sculpture में, Visual Communication with emphasis on studio practicals, prescribed theory subjects and research in selected fields में। ये जो कॉलेज है ये किस फैकल्टी के अंतर्गत आता है, तो Faculty of Music and Fine Arts के अंतर्गत आता है, University of Delhi के अंतर्गत। और जितने भी अकेडमिक मैटर्स होते हैं ना, ये कंप्लीटली लुक आफ्टर होते हैं Government of National Capital Territory of Delhi के द्वारा। ठीक है, मतलब कुल मिला के इनके जितने भी मैटर्स सॉल्व होंगे अकेडमिकली वो सॉल्व करेंगे हमारी दिल्ली सरकार के द्वारा। और जो भी कोर्स वगैरह कैसे प्रोवाइड करनी है, किस होलिस्टिक मैनर में जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा ही तय की जाती है। एक छोटा सा ना हम वेबसाइट टूर कर लेते हैं College of Art का कि भाई आप किस तरीके से नोटिस सेक्शन को एक्सेस करोगे, कहाँ पे अपने कोर्स डिटेल्स को चेक करोगे, ये सारी चीज़ें। College of Art Delhi विश्वविद्यालय के ऑफ कैंपस का one of the major college है। क्यों मेजर है, मैं इसके पीछे का कारण बना बताती हूँ। जैसे College of Art नाम से ही आप समझ पा रहे होगे कि भाई ये जो प्रॉपर कॉलेज है ना, ये कम्प्लीटली आर्ट एंड क्रिएटिविटी को ही डेडिकेटेड है। यहाँ पे जो डिग्रियां प्रोवाइड की जाती हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि Bachelor of Fine Arts की डिग्रियां प्रोवाइड की जाती। और अभी मैं जब दिखाऊंगी ना आपको तो आप देखोगे कि भाई मास्टर्स इन फाइन आर्ट्स भी यहाँ पे शुरू हो गई है। अब किस किस सब्जेक्ट में शुरू किया गया है, देखो मास्टर, जैसा कि मैंने बताया था कि master in fine arts course जो है एक्सेप्ट Art History में applied art, art history, painting, printing making, sculpture and visual communication with emphasis on studio practicals, prescribed theory subjects and research in selected fields, इसमें भी ये फिलहाल अभी डिग्री प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो जैसे ही आप पहला इंटरफेस ओपन करोगे ना तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ पाओगे और एक क्लैरिटी आपको मिलेगी कि College of Art में फिलहाल चल क्या रहा है। Bachelor of Fine Arts के साथ ये मास्टर्स इन फाइन आर्ट्स की भी कोर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं। नीचे जैसे ही स्क्रॉल डाउन करोगे यहाँ पे क्विक लिंक्स में आप कुछ कुछ चीज़ें एक्सेस कर पाओगे। एड्रेस फिलहाल आप एक्सेस कर पाओगे कहाँ पे, तिलक मार्ग में, तिलक नगर करके एक मेट्रो स्टेशन है, आई गेस उधर ही है, न्यू दिल्ली का एकदम एक्सेसिबल एरिया में ही इन्होंने अपना College of Art बना रखा है। जो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है वो काफ़ी खूबसूरत है, आप यहाँ पे फोटो से ही पता लगा सकते हो। अबाउट अस में आप एक बार ही चेक कर सकते हो कि भाई क्या इनकी हिस्ट्री रही है, इनका क्या विजन मिशन रहा है, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो, है ना। ऑर्गेनाइजेशन चार्ट्स भी देख सकते हो। मैं एक बारी ना प्रोग्राम्स एंड स्कीम्स आपको समझाती हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो कि BFA जो डिग्री है यानी Bachelor of Fine आर्ट्स की, इन्होंने पूरा डिटेल्स यहाँ पे बता रखा है कि कैसे फाउंडेशन कोर्स वो करवाते हैं। फिर Art History में स्पेशलाइजेशन है इनकी, Visual Communication में स्पेशलाइजेशन है। फिर अगर MFA की है तो उसकी डिटेल्स इन्होंने पूरी दे रखी है कि डिटेल्स जो है कोर्स की उन्होंने यहाँ पे पूरा बता रखा है कि ऑब्जेक्टिव क्या है, sculpture specialization, printing, print making specialization, Visual Communication specialization. तो आप दोनों में से कोई भी एक डिग्री परस्यू करने आओगे तो भाई यहाँ पे ना जो कोर्सेज ऑफर होते हैं यहाँ पे आप पूरी डिटेल यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। इंफ्रास्ट्रक्चर में एक बारी अगर आप क्लिक करोगे तो आपको बातचीत समझ में आएगी कि इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्होंने लाइब्रेरी प्रोवाइड कर रखा है, कैंटीन है यहाँ पे, स्पोर्ट्स है, आर्ट मटेरियल शॉप भी इन्होंने बता रखा है। इससे आगे अगर हम लोग बढ़ेंगे तो सर्विसेज में एक बारी अगर मैं क्लिक करके आपको दिखाऊं तो फिलहाल सर्विसेज में जैसा इन्होंने बता रखा है कि भाई कोर्सेज ये प्रोवाइड कर रहे हैं। आरटीआई आप एक बारी चेक कर सकते हो, right to information, information under RTI, right to information manuals, ये सारी चीज़ें। न्यू नोटिसेस बोर्ड, देखो नोटिसेस बोर्ड ना आने वाले समय में बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि जैसे जैसे देखो College of Art की जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होती है ना, हालांकि होती ये CUET के ही थ्रू है, तो ये सारी डिटेल जो है ना वो आपको इसी सेक्शन में मिलेगी, ठीक है। आप इनसे कांटेक्ट कैसे करोगे, तो कांटेक्ट के लिए इन्होंने डिटेल्स यहाँ पे अपना नंबर, अपना मेल आईडी वगैरह इन्होंने बता रखा है। फिर गैलरीज में आप इनकी फ़ोटोज़ देख सकते हो कुछ कुछ, जैसे मैं एक दो फ़ोटोज़ आपको दिखा रही हूँ। फोटो गैलरी यहाँ पे अगर मैं फ़िलहाल अप्लाई करूँ तो इनका शायद अभी फ़ोटो इनका लगा नहीं है। टाइम टेबल आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर मैं टाइम टेबल पे फ़िलहाल अभी क्लिक करूँ तो कुछ ऐसा आ नहीं रहा है, लेकिन आने वाले समय में आपको चीज़ें दिखेगी। यहाँ पे पे ऑनलाइन का भी ऑप्शन इन्होंने दे रखा है, ठीक है। So this will be all about website tour of College of Art by Mission Delhi University, ठीक है। दिल्ली विश्वविद्यालय के किसी और महाविद्यालय के रिगार्डिंग आपको जानकारी चाहिए तो हमारे Playlist को एक्सेस कीजिए दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ कॉलेज, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, साथ ही मैं कमेंट में भी पिन कर दूंगी, जहां पर समय के साथ आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी और समय के साथ आपके सारे डाउट्स भी क्लियर होते रहेंगे। इवन वन ऑन वन आप मुझसे चर्चा भी कर सकते हो हमारे Instagram आईडी पे at the rate Mission Delhi University, या मुझे मेल भी कर सकते हो du dot Delhi bytes at the rate Gmail dot com, या फिर हमारे Telegram ग्रुप में ही जुड़ सकते हो, जुड़ सकते हो Mission Delhi University. Even for other Performance booster courses, do visit our official website www.delhibytes.in या फिर प्ले स्टोर से हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हो Delhi Bytes. यहाँ पे फिलहाल दो कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं, बैचलर इन Fine Arts जो कि I guess चार साल का होता है, और मास्टर्स इन Fine Arts जो जिसकी स्पेशलाइजेशन के रिगार्डिंग मैंने आपको पहले ही बता रखा है और पूरी की पूरी कोर्स डिटेल्स भी आप वेबसाइट टूर में आप समझ पा रहे होंगे। अगर मैं एक कॉमन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूं कि बैचलर की क्या होती है, तो भाई क्लास ट्वेल्थ में आप अपीयरिंग होने चाहिए या फिर क्लास ट्वेल्थ आप पास होने चाहिए। इसके साथ ही कोर्स फी की अगर मैं चर्चा करूं तो चौदह हज़ार से पंद्रह हज़ार एक साल का लगता है। हार्डली हो सकता है अगर कुछ वेरी करेगा यूजी और पीजी में तो सोलह सत्रह हज़ार जाएंगे मैक्सिमम, इसी एवरेज में लगते हैं। अब जल्दी से मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप बताओ कि स्पेसिफिकली आपको बैचलर के रिगार्डिंग फीस स्ट्रक्चर जानना है या फिर मास्टर्स के रिगार्डिंग आपको फीस स्ट्रक्चर जानना है। मैं कमेंट सेक्शन में ही सारी बातों को क्लियर करूंगी। या फिर किसी और तरीके का कोई डाउट है दिल्ली विश्वविद्यालय के किसी और कॉलेजेस के रिगार्डिंग तो मुझे कमेंट सेक्शन में ही आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करो, ठीक है। This will be all for this lecture. हमारे सारे सोशल मीडिया के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। Do comment us, do subscribe Mission Delhi University powered by Delhi.